नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OnePlus Nord two versus Xiaomi Mi eleven X का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो OnePlus Nord two में छह पॉइंट दो छह इंच जबकि Mi eleven X में छह पॉइंट चार चार इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो OnePlus Nord two में दो पॉइंट आठ नौ इंच जबकि Mi eleven X में तीन पॉइंट ज़ीरो एक इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो OnePlus Nord two में ज़ीरो पॉइंट तीन दो इंच जबकि Mi eleven X में ज़ीरो पॉइंट तीन एक इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो OnePlus Nord two में एक सौ नवासी ग्राम्स जबकि Mi eleven X में एक सौ छियानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि OnePlus Nord two से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो OnePlus Nord two में fluid A M O L E D जबकि Mi eleven X में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो OnePlus Nord two में छह पॉइंट चार तीन इंचेस जबकि Mi eleven X में छह पॉइंट छह सात इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio OnePlus Nord two में पिचासी दशमलव पाँच नौ प्रतिशत जबकि Mi eleven X में पिचासी दशमलव आठ आठ प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो OnePlus Nord two में चार सौ नौ पिक्सेल प्रति इंच जबकि Mi eleven X में तीन सौ पचानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि Mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो OnePlus Nord two में चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera, mono camera देखने को मिलता है। और Mi eleven X की बात करें तो इसमें भी हमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो OnePlus Nord two में नौ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Mi eleven X की बात करें तो उसमें आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो OnePlus Nord two में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि छह डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Mi eleven X में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो OnePlus Nord two में Mali G seventy seven M C nine जबकि Mi eleven X में Adreno six hundred fifty मिलता है। चिपसेट की बात करें तो OnePlus Nord two में MediaTek Dimensity twelve hundred M T छह आठ नौ तीन और Mi eleven X में Qualcomm Snapdragon eight hundred seventy मिलता है। बात करें रैम की तो OnePlus Nord two में आठ गीगाबाइट जबकि Mi eleven X में छह गीगाबाइट मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we eleven देखने को मिलती है। बैटरी OnePlus Nord two में चार हज़ार पाँच सौ एम ए एच जबकि Mi eleven X में चार हज़ार पाँच सौ बीस एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो OnePlus Nord two में दो कलर्स जबकि Mi eleven X में तीन कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो OnePlus Nord two की उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस जबकि Mi eleven X की उनतीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपीस प्राइस देखने को मिलती है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो दोनों फ़ोन में आठ फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में OnePlus Nord two आगे है, मेन कैमरा में OnePlus Nord two आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Mi eleven X आगे है, इंटरनल मेमोरी में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo iQOO seven है जो कि इकतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में मिलता है। दूसरा OnePlus nine are है जो कि उनतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तीसरा Oppo Reno six है जो कि इकतीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme X seven Max है जो कि चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।